नमस्कार दोस्तों, आज हम लगाएंगे ऐसा पौधा जो कि खाने में भी और मेडिसिन के रूप में भी यूज़ किया जाता है। तो उसके लिए हमें उसकी मिट्टी बनानी होगी। उसकी मिट्टी हम बनाएंगे गार्डनिंग सॉइल और वर्मी कंपोस्ट, और थोड़ा सा मैंने लिया है कोकोपीट, मिला लिया है इसको अच्छे से। आप मैंने गमला लिया है इसके लिए कम से कम पाँच छः इंच का गमला लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको लगा देंगे बड़े पॉट में। अभी पहले हम इसको लगा रहे हैं छोटे पॉट में, और उसके बाद अगर अगर अच्छी ग्रोथ हो जाती है तो इसको इसको कर देंगे हम ट्रांसफ़र बड़े पॉट में। तो ये सारी टिप्स आप देख सकते हैं कैसे आपको मिट्टी बनानी है और कैसे आपको इस पौधे को लगाना है। ये पौधा बहुत ही बढ़िया और आयुर्वेदिक तौर पे यूज़ किया जाता है। पौधा मेडिसिन प्लांट है, खाते भी हैं इसको और इसको हम यूज़ भी करते हैं खाने में। बहुत ही बढ़िया पौधा है ये। तो इसको हम लगा रहे हैं अभी मई जून में। तो देखते हैं ये पौधा कैसे चलता है। तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट होगा इसका। तो इसको लगाने के लिए हमने क्या मिट्टी बना ली है और उसके बाद हम अभी क्या करेंगे, इसको बड़े ध्यान से हम इसकी पॉलीथीन से इसको बड़े ध्यान से निकालना है ताकि कोई भी इसकी रूट्स ख़राब ना हो और इसकी जो हस्क होती है उसको भी हम यूज़ कर लेंगे अपने पौधों में। तो ये पौधा है गाइस, आपको क्या करना है, इसको मिट्टी को अच्छे से फिल कर लेना है। मिट्टी को आप अच्छे से फिल कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद जब हम इस ग्लास को निकालेंगे तो इसके अंदर ऑलरेडी एक गड्ढा बन जाएगा। ये पौधा है कड़ी पत्ते का, जो कि बहुत ही बढ़िया माना जाता है सेहत के लिए और खाने के लिए भी इसको यूज़ करते हैं और इसके मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। तो इसको हम लगाएंगे, बड़े ध्यान से पन्नी को उतारना है ताकि हमारी जड़ें ख़राब ना हो। अगर थोड़ी सी भी रूट ख़राब हो गई तो आपका पौधा सर्वाइव नहीं करेगा। तो इसके लिए आपको बड़े ध्यान से इसको कर रहा है। और मैं थोड़ा सा डाल रहा हूँ फंगी साइड, और ये ऑर्गेनिक फंगी साइड है, दालचीनी का पाउडर है, जिससे कि इसकी रूट्स की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। क्योंकि ये होता है कि हमारे पौधे की रूट्स काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं, उसके अंदर फंगस लग जाती है, इसलिए मैं दालचीनी का पाउडर यूज़ करता हूँ। मैं केमिकल वाला कोई रूट हार्मोन यूज़ नहीं करता, मैं ऑर्गेनिक ही करता हूँ सारा कुछ। और ऑर्गेनिक खेती कर रहे तो आपको रूट हार्मोन भी ऑर्गेनिक ही यूज़ करना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, आपको अच्छे से इसको दबा देना है। उसके बाद दे दीजिए इसको पानी, और इसको रखना है आपको शेडेड एरिया में रखना है। आपको इसको धूप में नहीं रखना इस प्लांट को, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। मई जून की गर्मियों में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, तो इसलिए आपको क्या करना है, इसको आप छाँव में रखिए। इनडायरेक्ट जो सनलाइट आती है वहाँ पे रखिए, आपको डायरेक्ट सन में अभी मत रखिए, वरना इसके पत्ते जल जाएंगे और पौधा आपका सर्वाइव नहीं करेगा। अच्छे से पानी दीजिए ताकि पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए। और ये कुछ टिप्स थी, आप यूज़ करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।